हेलो फ्रेंड्स आइम गवरो सुरकार और वेलकम तो गवरो गोल्डन रूप टॉप चैनल इन इस वीडियो आपके साथ शाजा करेंगे खुले वातावरण में लौकी का पउधा अच्छे से ग्रो करता है, इसको सबसे ज्यादा सनलाइट के आओशकता होती है मैंने ये लौकी का पउधा जमीन में लगाए है, देखें मैं इससे रसी से उपर मैंने इसको लटका दिया है यह उपर उपर गया है ये विव आपको देखिए यहाँ पर उपर एक लवकी लगी है इसकी हार्वेस्टिंग पर मैं आपको बताऊंगा आपके साथ साजा करूंगा आप जब इसकी हार्वेस्टिंग करती है तो इसका फल इतने इजिली नहीं तूटता तो आप इसे कैची या चाकू से काट लिजे नीचे मत कीचे नहीं तो पूरा वेल नीचे आजाएंगा अगर आपके लवकी के पहुदे पे लीप माइनर का अटैक आपको दिखता है तो आप नीम स्प्रे का इस्तमाल कर सकते हैं मैं एक छोटे से पट्टी के मदद से इसको काट रहा हूँ एक हाथ से कैमेरा पकड़ा है तो थोड़ी दिक्कत हो रही है थोड़ा सा डिस्टेड बंसे आ रहा है देखिए नाव फाइनली वी हर्वेस्ट इट देखिए मैंने इसको हर्वेस्ट कर दिया बहुत ही अच्छा साइज आया है और पीछे आपको मेरी एंजयम की बॉटल दिख रही होंगी ये वीडियो मैंने अभी फिलाल शो आपके साथ किया था पॉमो ग्रेनेट का ये एंजयम है इसकी ग्यास में निकाल लेता हूँ और आपके साथ यही साजा भी करता हूँ इसके साथ ये साइट्रस पील का भी एंजयम मैंने आपको दिखाया था और ये गुड का पानी है देखिए लवकी का साइज जो बहुत ही बड़ा है और एकदम सॉप्ट है इसके लाश्ट में जो आपको फूल दिख रहा हूँगा जब ये सुखा हुआ फ्लावर अपने आप गिर जाएंगा तब समझ ले कि लवकी की पूरी ग्रोथ हो चुकी है यही सिंपल ट्रीक है जो आपको कोई भी नहीं बताएंगा लवकी को लाए अच्य से धो डाले और इसे पूरा छील डाले उसकी उपर की जो लेयर होती है आप इसे निकाल ले नाओ दी प्रोसेस औप ग्रेटिंग इस ड़न इसे कदुकस कर ले Now the process of making paratha from the bottle is start This process is carefully done Then we ready for the next process Now add different ingredients ये तिल है एक चमच आप अजवाइन ले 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 जिए एक चमच चिली का पावडर एक चमच हल्दी एक चमच नमक और थोड़ा सा आप इसमें बेसन एड़ कर सकते हैं और एक कप आप आटा ले ले जिए गेहुका फिर इसको अच्छे से बेल लीजिए गोलाकार आकार में फिर तवे पे थोड़ा सा तेल डाल की इसे अच्छे से सेख लेजिए ये प्रोसेस तो आप मेरे से अच्छा समझ सकते हैं और कर भी सकते हैं और हमारा गरमा गरम पड़ाठा आपके लिए एकदम तैयार है एकदम बिल्कुल लजीज और लाजवाब है अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए बेल नोटिपिकेशन आइकान को आउन किजिए ताकि नए नए वीडियो हम आपके साथ साजा कर सके और एक लाइक हमारे वीडियो को भी देजिए ताकि हमें प्रेरना मिले हम नए नए वीडियो आपके साथ साजा कर सके और नई information आपके साथ शेयर कर सके लवकी का ये पौधा होता है इसे पानी बहुत ही पसंद है इट रिक्वाइर प्लेंटी ओफ वाटर फॉर फॉर दी ग्रोथ अल्सो यूज दी वर्मी कमपोस्ट फॉर दियर प्रॉपर ग्रोथ और ये डेवलोपमेंट अफ दिस प्लाइंट ये हमारे लवकी यानि बॉटल गॉट के सीड है जिसका बाहरी तना बहुत ही सक्त यानि जो आउटर कवरिंग होता है बहुत ही सक्त होता है इसलिए ये सीड जर्मीनेट होने में 10 या 8 दिन लेता है लेकिन आप इसको आप जल्दी जर्मीनेट करना चाहते हैं तो इसे एक या दो दिन अच्छे से पानी में भिगो के रखें बाद में जर्मीनेट करें विच आर वेरी हल्पुल फॉर दी जर्मीनेशन औलसो मिनिमाइज दियर जर्मीनेशन टाइम आप बचा सकते हैं एक या दो इंच के गड़े में ये सीड लगाएंगे तो जर्मीनेशन अच्छा होगा पौदर में आप पानी की कमी बिल्कुल ही ना होने दे देखे मैं आपको अभी जूम करके बताता हूँ यहाँ पे छोटी छोटी लवकिया लगी है यह हमारे लवकि के बिल्कुल पियर सीड़े इसमें कोई भी लीप माइनर का अटैक बिल्कुल ही नहीं है क्योंकि मैंने एक बार इसमें निम स्प्रेय अड़ किया था और अभी मेल फ्लावर मैंने आपके सामने इसको तोड़ा है देखे उपर ऐसा मैंने बासा लगा कि इसकी रसी लगाई है ताकि वेल इसके उपर अच्छे से चड़ पाए और अच्छी फ्रूटिंग दे पाए इसको सपोट भी बहुत ही अच्छा मिलेंगा अभी मैं आपको जूम करके लवकी बता रहा हूँ तो देखे यह फिमल फलावर था मैंने इसका हैंड पालिनेक्शन करके इसको अच्छे से ग्रो किया है देखे यह दूसरा हमरा लवकी का फलावर है यह फिमल प Probate किया है और अभी इसमें लवकी यह बड़ी साइज की हो जाएंगी आप अगर इसे grow bag में अपने terrace पे लगना चाहते है तो 3 feet by 3 feet या फिर 2 feet by 2 feet का grow bag लीजिए इससे चोटा bag आप कदापी यूज ना करें आपको result अच्छा नहीं मिलेंगा देखे ये 2 feet by 2 feet का grow bag है इसमें अच्छे से compost मिलाके मिट्टी में अच्छे से पौदा propagate होगा मेरा gardening का तजर्बा यही कहता है कि जितना grow bag का size बढ़ा होगा उतना फल उसमें अच्छा होगा, healthy होगा और बहुत सारी fruiting भी आएंगी आप गलती करके छोटा pot लेंगे तो उसमें fruiting बिलकुल ही नहीं होंगी ना के बराबर होंगी और disease भी पौदा में बहुत ही लगेंगा और आपका time और आपकी मेहनत वेस्ट जाएगी इसलिए बड़ा grow bag आप यूज़ करें इसकी जड़े बहुत ही फैलती है और अच्छे से ग्रो होने के लिए इसको जादा जगा ये लेता है यू कैन इजली जर्मिनेट दसीड आप लवकी इन फ्रॉम फेवरिवरी तो मार्स लवकी के सीड को जर्मिनेट होने में टेम्परेचर जादा लगता है आप इसमें एक स्पेशल केर कीज़े लेकिन जब टेम्परेचर चैलिस के उपर चला जाता है तब उसमें फिमेल फ्लावर आना बंद हो जाते मेल फ्लावर ही आते है ताकि तब उस टाइम में लवकिया इसमें बिल्कुल ही नहीं आएंगी लेकिन जब पहली बारिश की बूंदे ये पौधे पर गिरेंगी तो लवकिया इसमें फिमेल फ्लावर के साथ आना स्टार्ट हो जाएंगी और पौधा अच्छे से फलेगा भी और फूलेगा भी एक बार इसमें लवकिया लगना स्टार्ट हो गई तो फिर थमते नहीं थमेंगी और आप इसका पूरा आनन उठा सकेंगे और ऐसी रोचक जानकारे के लिए आप हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें तो गेट मोर इंफोर्मेशन और नोटिफिकेशन प्लीज प्रेस दे बेल आइकॉन थैंक यू